हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब फिट होंगे। स्वागत है आपका Rontey health tips के अंदर। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एसके रोंटे। दोस्तों, लौंग का इस्तेमाल सदियों से भारत के हर घर की रसोई के अंदर होता आया है और आयुर्वेद में भी लौंग के स्वस्थ लाभों का वर्णन होता आया है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं लौंग जिसे लोग clove के नाम से जानते हैं, उसके इतने अधिक स्वास्थ्य लाभ हैं कि आप जानकर चौंक जाएंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि लौंग के क्या फायदे होते हैं, इसे कितनी मात्रा में और कैसे यूज करना चाहिए, इसके क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ होते हैं। तो दोस्तों, वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि पूरी जानकारी आपको मिल सके। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही हेल्थ से रिलेटेड videos आप तक आती रहें तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ज्यादा समय ना वेस्ट करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत में शायद ही कोई ऐसा घर होगा जहां की रसोई में लौंग ना पाई जाती हो और लगभग हर व्यक्ति लौंग के बारे में जानता ही है। दोस्तों, जहां लौंग खाने को स्वादिष्ट बनाने का काम करती है, वहीं इसके अंदर स्वस्थ लाभों का खजाना भी पाया जाता है। तो आइए जानते हैं लौंग के स्वस्थ लाभों के बारे में। दोस्तों, मेन कंपाउंड जो लौंग के अंदर पाया जाता है उसका नाम है यूजिनॉल। ये बहुत ही बढ़िया किस्म का एंटीऑक्सीडेंट होता है जो आपकी बॉडी के अंदर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करने का काम करता है और बहुत सी बीमारियों से आपके शरीर को बचाने का काम करता है। और दोस्तों, इसके साथ-साथ लौंग के अंदर एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फेक्टिव प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। आपने देखा होगा बहुत सी मच्छर मक्खी भगाने वाली दवाइयों के अंदर clove oil का यूज किया जाता है क्योंकि ये बैक्टीरिया को किल करने का काम करता है। और gherelu nushke में भी आपने देखा होगा कि लौंग के पानी को मच्छर मक्खी भगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों, लौंग का इस्तेमाल पेन को कम करने के लिए भी किया जाता है। ये एक दर्द निवारक की तरह इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपके दांत में दर्द है तो आप clove oil का एक पोहा बनाकर उसको दांत के अंदर रख सकते हैं, इससे आपको दांत के दर्द से राहत मिलेगी। अगर आपके जोड़ों में दर्द है तो clove oil की मालिश से आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। और दोस्तों, इसके साथ साथ ही अगर आपको गम इन्फेक्शन हो गया है, आपके मसूड़ों में दर्द है या मसूड़े फूल गए हैं, तो आप लौंग का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे आपको यकीनन राहत मिलेगी। और दोस्तों, जिन लोगों को डायबिटीज की प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फायदा करता है। लौंग शुगर के लेवल को कम करने का काम करता है। और दोस्तों, इसके साथ साथ ही अगर आपका खून बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो आप लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये खून को पतला करने में भी आपकी मदद करता है। दोस्तों, आपने देखा होगा कई लोगों के मुंह से इतनी बदबू आती है कि उनको बहुत जगह इसके लिए शर्मिंदा होना पड़ता है, तो इसके लिए आप जो है लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपकी मुंह की बदबू को कंट्रोल करने का भी काम करता है। आपने देखा होगा बहुत सारे टूथपेस्ट के अंदर लौंग का इस्तेमाल किया जाता है, वह इसी वजह से होता है। दोस्तों, अगर आपके गले में खराश हो गई है तो आप लौंग के पानी को उबालकर उसको थोड़ा गुनगुना करके उसके गरारे कर सकते हैं, जिससे आपके गले की खराश दूर हो सकती है।
और दोस्तों, सर्दियों में अगर आपको खांसी जुकाम की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है तो आप लौंग को चाय में डालकर भी इसका यूज़ कर सकते हैं। यह आपको खांसी जुकाम में भी राहत देने का काम करेगी। दोस्तों, लौंग के अंदर खाने को हजम करने का भी गुण पाया जाता है तो इसीलिए बहुत सारे हकीम जो है इसको अपनी दवा के अंदर यूज़ करते हैं। तो अगर आपको भी हाजमे की प्रॉब्लम है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के हाथ में पसीना आता है, पाँव में पसीना आता है, तो अगर आप भी उन लोगों में से हैं तब भी लौंग आपको बहुत ज़्यादा फायदा करने वाली है। इसको आप अपने खाने के अंदर ज़रूर यूज़ करें। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था कि लौंग जो है वो एक दर्द निवारक का काम करती है। अगर आपके सर में दर्द है तो आप इसके तेल को सर पर लगा सकते हैं, जिससे आपको सर दर्द से भी राहत मिलेगी। दोस्तों, लौंग के अंदर एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। अगर आप लौंग का इस्तेमाल रोजाना अपने खाने के अंदर करते हैं तो ये आपको कैंसर जैसी भयानक बीमारी से बचाने की ताकत रखता है। और इसके साथ साथ दोस्तों, लौंग लिवर में इन्फ्लामेशन को भी कम करने का काम करता है। अगर आप लौंग को रोजाना अपने खाने के अंदर इस्तेमाल करते हैं तो आपका लीवर हेल्दी होने वाला है। लेकिन लौंग की क्वांटिटी बहुत कम रखिएगा, क्योंकि अगर आप ज़्यादा मात्रा में लौंग का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लीवर को डैमेज भी कर सकता है। तो दोस्तों, है ना लौंग एक चमत्कारी मसाला और औषधीय गुणों का भंडार। लेकिन अब सवाल आता है कि लौंग का इस्तेमाल कितनी मात्रा में करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। तो आपको बता देता हूं कि अगर आप लौंग का पाउडर इस्तेमाल कर रहे हैं तो आधा चम्मच लौंग का आप पूरे दिन में थोड़ा-थोड़ा करके इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप होल लौंग का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप दिन में तीन से चार कलियां ले सकते हैं, इससे ज़्यादा लेना आपके पेट में गर्मी कर सकता है। और अगर आप लौंग के तेल का यानी कि clove oil का इस्तेमाल कर रहे हैं तो तीन से चार ड्रॉप आप गर्म पानी में डालकर यूज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि लौंग की प्रकृति गर्म होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल बहुत ही कम क्वांटिटी के अंदर कीजिएगा, वरना ये आपके पेट के अंदर गर्मी कर सकता है, लीवर में गर्मी कर सकता है और आपको बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसी ही हेल्थ से रिलेटेड videos देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए wish you a very happy and healthy life.